Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे the star formation के बारे में। क्यों पढ़ेंगे? देखिए, अभी तक हमने हमारे चैप्टर में क्या पढ़ा है, तो ये जो हमारा प्यारा सा चैप्टर है the origin and evolution of earth, इसमें मैंने आपको अर्ली थ्योरीज और मॉडर्न थ्योरीज बता चुका हूं। अर्ली थ्योरीज में आपने किस चीज पे फोकस किया था? तो अर्ली थ्योरीज में हमने देखा था कि साइंटिस्ट जो थे, फिलोसोफर्स जो थे, जैसे कांट की बात कर लेते हैं हम, तो उन लोगों ने एक थ्योरी दी थी कि अर्थ कैसे ओरिजिनेट हुआ, लेकिन वो इतनी एक्सेप्टेबल नहीं रही है, ठीक है। तो फिर मॉडर्न साइंटिस्ट ने क्या किया, दूसरी थ्योरीज दी। तो जिन थ्योरीज में सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी जो है वो है big bang theory. Big bang theory को एक्सपेंडिंग हाइपोथेसिस भी कहा जाता है, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस, ठीक है, और वो एक्सेप्टेबल है, ठीक। तो उस बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होता है? बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग एक्सप्लोजन होता है, एक्सप्लोजन होने के बाद में यूनिवर्स बनता है, ठीक है। तो एक्सप्लोजन हुआ और एक्सप्लोजन होने के बाद में किसका जन्म होता है? यूनिवर्स का, बधाई हो, ठीक। अब लेकिन हमें यह देखना है कि यूनिवर्स किस चीज से बना है, यूनिवर्स किससे बना है। तो यूनिवर्स में आप क्या देखते हैं? स्टार्स है, ठीक है, उन्हीं स्टार्स में एक सन भी एक स्टार है, ठीक। फिर उसके बाद में क्या प्लैनेट्स हैं बहुत सारे, तो उन्हीं प्लैनेट्स में एक अर्थ हमारा प्लैनेट है। तो ये सब कैसे बने, आप अगर वो जान लोगे तो ये समझ में आ जाएगा यूनिवर्स ऐसे बना, ठीक है। पिछले video में हमने थ्योरी देखी कि यूनिवर्स का ओरिजिन से हमें यह समझ में आ जाएगा कि बाकी सारे यूनिवर्स में जितने भी पार्ट है वो कैसे बने हैं। तो अब हम वन बाय वन सारी चीजों को अनफोल्ड करते जाएंगे, ठीक। तो ये जो आपकी हेडिंग है the star formation, इसमें आपको ये बताएंगे कि स्टार कैसे बने। जब आप स्टार कैसे बने ये समझ जाओगे तो आपको ये पता चल जाएगा सन भी उसी प्रोसेस से बना होगा। क्लियर है? तो देखो क्या है, बिग बैंग होता है, ठीक। बिग बैंग एक्सप्लोजन में क्या होता है, एनर्जी और मैटर निकलता है। आपको मैंने बताया था कि सिंगल प्राइमोर्डियल एटम था, उस सिंगल प्राइमोर्डियल एटम में एक्सप्लोजन होता है। उस एटम के अंदर क्या थी, इनफाइनाइट डेंसिटी थी, उस एटम के अंदर इनफाइनाइट टेम्परेचर था। और जब वो एक्सप्लोड होता है ना, तो एक्सप्लोड होने पे क्या होता है कि उसके अंदर से टाइम निकलता है, उसके अंदर से एनर्जी निकलती है, उसके अंदर से मैटर निकलता है, सारी चीजें उस एक्सप्लोजन के बाद में निकलती है, ठीक है। ये थ्योरी में मतलब हम कह सकते हैं हाइपोथेसिस दिए गए, ये प्रिजम्पशंस रखे गए, क्लियर। तो उस एक्सप्लोजन के बाद में क्या होता है, however the distribution of matter and energy was not even in the early universe, ठीक है। अब आपको एक चीज ये क्लैरिटी हो गई है और हो जाना चाहिए अभी तक कि एक्सप्लोजन के बाद में ही यूनिवर्स के अंदर जो मटेरियल आप देख रहे हो वो निकल के आया, ठीक है। अब लेकिन जो एक्सप्लोजन हुआ तो एक्सप्लोजन के बाद में अलग-अलग मटेरियल, अलग-अलग मैटर जो निकला है ना, तो हर मैटर की डेंसिटी एक समान नहीं होगी। जब तक वो सब कुछ एक एटम के अंदर बंद था तब तक डेंसिटी क्या थी, इनफाइनाइट थी, किसी को नहीं पता थी। अब एक्सप्लोजन हो गया है, एक्सप्लोजन होने के बाद में जो मटेरियल बाहर निकला है, जो मैटर बाहर निकला है, तो हर मैटर की डेंसिटी क्या होगी, वेरी करेगी, मानते हो इस चीज को, ठीक है। तो however the distribution of matter and energy was not even in the early universe. Even क्यों नहीं था? क्योंकि there were density differences. Clear हो गया ये कि डेंसिटी में डिफरेंसेस थी, अलग-अलग मैटर की अलग-अलग डेंसिटी थी, घनत्व जो था वो अलग-अलग था। अब डेंसिटी पता है ना, देखो साइंस में इतना टेंथ में पढ़ के आए, मैं प्रिज्यूम करके चल रहा हूं, इसकी डेंसिटी ज्यादा है, हवा में हाथ घुमाओगे, हवा में डेंसिटी, एयर में डेंसिटी कम है, ठीक है, तो वो जो घनत्व रहता है, तो उस तरह से क्या होता है, डेंसिटी डिफरेंसेस थी मैटर में। अब उसके चलते क्या होता है, differences in gravitational force were also being observed at that time, ठीक। अब किसी भी आ, मतलब आप कह सकते हो ऐसा कि density is directly proportional, density is directly related to gravitational force. जिसकी डेंसिटी ज्यादा है उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा होगा, ठीक है। तो जिसकी डेंसिटी ज्यादा उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा। इसके चलते क्या हुआ, जो अलग-अलग मटेरियल एक्सप्लोजन के बाद में निकल के आए, जिनकी अलग-अलग डेंसिटी, तो उन्होंने अलग-अलग तरह से क्या किया, अपने आजू-बाजू के मटेरियल को अट्रैक्ट किया अपने तरफ, अपने ग्रेविटेशनल पुल के साथ में। समझ में आया? आप सोच रहे होंगे सर साइंस से घबराते थे तभी तो Geography लिया और यहां पूरा फिजिक्स फिर पढ़ना पड़ रहा है। तो बेसिक्स है, ठीक है, बेसिक्स है डेंसिटी के, ग्रेविटेशनल पुल के, तो वो चीजें आपको जानना होगी थोड़ी सी कि डेंसिटी क्योंकि अलग-अलग थी तो उसके चलते क्या है कि ग्रेविटेशनल फोर्स भी अलग-अलग रहा हर मैटर का, और हर मैटर ने अपने आजू-बाजू में अपनी डेंसिटी के हिसाब से अपना ग्रेविटेशनल पुल लगाया और अपने ग्रेविटेशनल पुल के हिसाब से चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया। क्लियर हुआ ये? ठीक है, तो डेंसिटी डिफरेंसेस, ठीक है, therefore there was, uh, there, there were differences in gravitational force, और इसके चलते क्या होता है, uh, matter came together, matter came together form the basis for the development of galaxy. अब देखो फिर सारे मैटर जब पास में आना चालू हुए ना, तो वो मैटर जब एक के साथ एक जुड़ते चले गए ग्रेविटेशनल पुल के कारण, तो वो मैटर से ही फिर क्या बनेगा, अ, वो मैटर जब साथ में आया एक साथ, जैसे अगर आप देखेंगे क्या, हाँ, कि यहाँ पे आपको दिख रहा है बहुत सारा मैटर जो है वो एक साथ जब आया तो वो मैटर के एक साथ इकट्ठे होने से फिर गैलेक्सी बनी है। अब एक मिनट के लिए यहाँ पे रुको और समझो चीजों को। गैलेक्सी क्या है? Galaxy is cluster of stars, ठीक है। गैलेक्सी के अंदर बहुत सारे स्टार्स मिलके गैलेक्सी बनाते हैं। जैसे हमारी गैलेक्सी कौन सी है, तो हम कहते हैं मिल्की वे गैलेक्सी है, ठीक है, जिसमें हमारा सोलर सिस्टम है, ठीक, तो उसे हम मिल्की वे, आकाशगंगा भी कहते हैं। अब वो जो गैलेक्सी है, ठीक है, तो वो गैलेक्सी कैसे बनी है, उसमें बहुत सारे स्टार्स हैं। तो अब आपको ये समझना होगा कि एक एक स्टार, एक एक स्टार बूंद बूंद से घट भरता है ना, उसी तरह से एक एक स्टार ने मिलकर क्या किया, एक गैलेक्सी बनाई। क्लियर? तो अब जैसे आप ये देखोगे मिल्की वे गैलेक्सी हो गई हमारी। क्लियर? आगे बढ़ते हैं हम। तो galaxy, a galaxy contains a large number of star. मैं आपको Star Formation ही बता रहा हूं, लेकिन Star Formation जब स्टार बन जाएंगे तो सारे स्टार मिलकर गैलेक्सी बनाएंगे, वो चीज पहले समझ लो। तो गैलेक्सी क्या होती है, galaxy contain, a galaxy contains a large number of stars. Clear है? Galaxies spread over a vast distance. और ये गैलेक्सीज जो होती है ना, तो कुछ स्टार्स ने मिलकर क्या किया, एक गैलेक्सी बनाई, कुछ स्टार्स ने मिलकर दूसरी गैलेक्सी बनाई। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि एक गैलेक्सी ये हो गई, ठीक है। ये जलेबी जैसी जो डायग्राम होते हैं ये Geography में क्या दर्शाते हैं, गैलेक्सी दर्शाते हैं, ध्यान रखना इस चीज को। तो, अ, अब ये बहुत सारी गैलेक्सीज हैं जैसे, ठीक है, बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, तो इन गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस भी है। क्यों? क्योंकि ये जो स्टार्स का एक ग्रुप रहा होगा, इसे हमने एक गैलेक्सी बनाया, दूसरा जो स्टार का ग्रुप रहा होगा इसे हमने दूसरी गैलेक्सी बनाया है, तो ये एक गैलेक्सी है, दूसरी गैलेक्सी है, ठीक है। तो इन गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस भी होता है।
अब डिस्टेंस कितना होता है सर, ठीक है, तो स्पेस मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर्स में बताया था कि स्पेस में इनफाइनाइट, अ, अ, मतलब डिस्टेंस है। स्पेस को कह सकते हैं कि जो ऊपर स्पेस है उस स्पेस में इनफाइनाइट स्पेस है, जगह वाला स्पेस, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि इन गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस जो रहता है ना, तो वो वास्ट डिस्टेंस रहता है, ठीक है। This galaxy is spread over vast distance and this distance is measured in light years. और इस डिस्टेंस को कैसे नापा जाता है, कैसे तोला जाता है, लाइट ईयर्स में, ठीक है। तो लाइट ईयर्स, अब देखो शब्द को समझो इस मीनिंग और ये पूरे के पूरे टर्म का आपको मीनिंग समझ में आ जाएगा। लाइट भी है और ईयर्स भी है, तो ईयर्स मतलब जो हमारे साल होते हैं ना, जनवरी से लगा के दिसंबर तक, वही साल। लेकिन उस साल को आप टाइम पीरियड पे नहीं, आप उसको क्या एक तरह से कह सकते हैं कि लाइट के डिस्टेंस पे कवर करते हो, लाइट के डिस्टेंस पे कैलकुलेट करते हो। कंफ्यूजिंग है, अभी क्लियर करेंगे उसको, ठीक है, अभी समझ में आएगा। तो लाइट ईयर क्या होता है अभी बताऊंगा, पहले थोड़ा सा गैलेक्सी का और देख लो। तो galaxies are formed by accumulation of hydrogen gas nebula. अब देखो Star Formation समझ लेते हैं पहले, ठीक है, फिर लाइट ईयर पे चलेंगे हम। तो क्या होता है कि मैंने आपको ये बताया, अ, मैंने आपको क्या बताया कि अलग-अलग एक्सप्लोजन के बाद में मैटर निकल के आया, अलग-अलग मैटर के निकल के आने से क्या हुआ, अ, आप देखोगे कि मैटर की डेंसिटी अलग थी, सबने अपना अपना ग्रेविटेशनल पुल बनाया, अ, और ग्रेविटेशनल पुल के कारण क्या होता है कि सारे मैटर्स एक दूसरे के पास आना चालू होते हैं। और फिर उसके चलते क्या होता है कि आप एक तरह से देखोगे तो मैटर में क्या था, डस्ट पार्टिकल और गैसेस थी, ठीक है। तो जो डस्ट पार्टिकल और गैसेस थी ना, तो गैसेस क्या थी, जैसे हाइड्रोजन थी, हीलियम थी। अब वो सारे डस्ट पार्टिकल्स और गैसेस जो है तो वो किसी भी मैटर के ग्रेविटेशनल पुल के कारण एक साथ जब एक्यूमुलेट होना स्टार्ट होते हैं, ठीक है, तो अंदर फ्यूजन स्टार्ट हो जाता है। जैसे अगर आप देखोगे स्टार्स में क्या है, स्टार्स में गैस होती है, सन में क्या है, हाइड्रोजन और हीलियम है, और वो हाइड्रोजन और हीलियम जो है तो वो कंटिन्यूसली क्या करता है, फ्यूजन चल रहा है उसके अंदर, और वहीं से एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वहीं से लाइट निकलती है, सोलर इंसुलेशन निकलती है। गैस है ना वो, हॉट बर्निंग क्या है, मतलब कह सकते हैं आग का गोला है स्टार एक तरह से, ठीक है। अब क्योंकि सन हमारे पास में तो हमें इतना बड़ा दिखता है, उसकी हीट हम फील कर पाते हैं। जो छोटे टिमटिमाते तारे रात में दिखते हैं ना, इसका मतलब ये नहीं कि वो ठंडे हैं, वहां पे बहुत, अ, कह सकते हैं टेम्परेचर कम होगा, वो भी सन से बड़े भी हो सकते हैं, सन से ज्यादा गर्म भी हो सकते हैं। लेकिन मजे की बात है कि सन से वो लाखों करोड़ों किलोमीटर दूर है, ठीक है, लाखों करोड़ों बोलना भी छोटा रहेगा, और भी बड़े, अ, पैरामीटर पे बड़े फिगर्स में अगर आप बोलेंगे तो उतनी दूर है। इस कारण से क्या होता है कि वो छोटा दिखता है, उसकी हीट हमें फील नहीं होती। लेकिन हर स्टार में क्या होता है, इसी तरह से, अ, मैटर और एनर्जी के एक्यूमुलेट होने से वहां पे आपको गैसेस मिलेगी और वो एक हॉट बर्निंग स्टार रहता है, ठीक है, एक आग का गोला रहता है हर स्टार। तो ऐसे स्टार बने। अब क्या होता है, वो जो नेबुला बना ना, जो पूरा क्लाउड बना गैस का, ठीक है, हाइड्रोजन था जिसमें हीलियम था, तो growing nebula developed localised clump of gases, ठीक है, जो नेबुला बना था उसने क्लम्प्स ऑफ गैसेस बना ली, गैसेस एक साथ इकट्ठी हो गई, उन गैसेस को होल्ड करके रखा गया ग्रेविटेशनल पुल के कारण, जिसके चलते क्या होता है, those clumps of gases continue to grow into even denser gaseous bodies, ठीक है, और डेंस गैशियस बॉडीज बन गई। तो जब वो गैशियस बॉडीज क्या हो गई, डेंस हो गई ना बहुत ज्यादा, उनकी डेंसिटी बढ़ गई, तो उसके चलते वही बताया मैंने आपको फ्यूजन वगैरह स्टार्ट होता है और वैसा स्टार बने। तो सन जैसे हमारा एक स्टार है, सन की आपने फोटो वगैरह देखी होगी तो जैसे कैसे फ्लेयरिंग फायर्स निकलती है, उसमें से सब चारों तरफ आग बबूला हो रहा होता है। तो वो क्यों हो रहा है, क्योंकि उसके अंदर आप कह सकते हो कि गैसेस का प्रोपोर्शन बहुत डेंस होता है। क्लियर हुआ? चलो ठीक है। तो अब देखो एक बार हम थोड़ा सा सीक्वेंस में समझते हैं चीजों को। क्या समझते हैं सीक्वेंस में कि एक्सप्लोजन हुआ, ठीक है, एक्सप्लोजन कब हुआ था? 13.7 बिलियन ईयर अगो, ठीक है। उस एक्सप्लोजन के बाद में क्या होता है, धीरे धीरे, जैसे मैंने आपको बताया एक्सप्लोजन के तीन मिनट के बाद ही एटम बन गया था, वो एटम वगैरह मैटर वगैरह कन्वर्ट होंगी सारी चीजें, ठीक है। फिर वो 13.7 बिलियन से कब तक, 5 से 6 बिलियन तक का जो पांच, five to seven billion, five to six billion year ago की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, उतना एक लंबे टाइम पीरियड तक तो मैटर और एनर्जी ही इवॉल्व हो रहा था। फिर वो मैटर और एनर्जी इवॉल्व होते होते क्या होता है कि Star Formation जो है तो वो five to six billion year ago was being observe, ठीक है। स्टार उस समय पे बना पांच से छह बिलियन ईयर अगो, ठीक है। अब पांच से छह बिलियन ईयर अगो क्या बना, स्टार बना। अब जो स्टार बने ना, तो वो स्टार का जो क्लस्टर बना, फिर उस क्लस्टर को हमने गैलेक्सी बोल दिया। अब क्लियर हो गई ना चीजें, अब सिस्टमेटिक आ गई और हमारे पास फॉर्मेट में आ गई सारी चीजें। क्या एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन के बाद में धीरे धीरे एटम वगैरह बने होंगे, मैटर एनर्जी आया होगा, मैटर एनर्जी मैटर की डेंसिटी अलग अलग होगी, अलग डेंसिटी वाला मैटर होगा, तो उसके चलते क्या हुआ होगा, धीरे धीरे ग्रेविटेशनल पुल वगैरह मतलब ग्रेविटेशनल पुल के चलते दूसरे मैटर को अट्रैक्ट किया होगा, क्लम्प्स ऑफ गैसेस देखने को मिलेगी होगी, फिर वो गैसेस क्या हुई होगी और डेंस हो गई होगी, और गैसेस के डेंस होने के बाद में अंदर फ्यूजन स्टार्ट हुआ होगा और स्टार्स बने होंगे, उन स्टार्स के क्लस्टर ने गैलेक्सी बनाई होगी, ठीक है। और जो गैलेक्सी बनी है तो वो क्या है, ग्रुप ऑफ स्टार है कह सकते हो। अब गैलेक्सी के बीच में डिस्टेंस जो होता है बहुत वास्ट डिस्टेंस होता है, और उस डिस्टेंस को कैसे मेजर किया जाता है, उस डिस्टेंस को मेजर किया जाता है लाइट ईयर में, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अब समझना क्या बचा है हमारा, सिर्फ लाइट ईयर क्या होता है सर ये नहीं पता है। चलो लाइट ईयर को देखते हैं। अब लाइट ईयर क्या होता है, लाइट ईयर को समझते हैं। तो a light year is a measure of distance and not of time, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहीं पे क्लियर करते हैं कि ईयर सुनते से हम क्या, हमें क्या लगता है, साल, साल सुनते से हमें ऐसा लगता है कि टाइम की बात कर रहे हैं, जनवरी से दिसंबर। तो लाइट ईयर यहां पे साल नहीं बताते हैं कि एक साल दूर है एक गैलेक्सी और दूसरी गैलेक्सी, मतलब गैलेक्सी ए और गैलेक्सी बी जो है तो एक साल दूर है, ऐसा नहीं बोलेंगे। ईयर शब्द लगा इसका मतलब ये नहीं कि आप टाइम बता रहे हो। लाइट ईयर क्या है, it is a measure of distance, वो डिस्टेंस बताता है। ऐसे बोलते हैं हम कि one light year, two light year, मतलब एक लाइट ईयर का डिस्टेंस है दो गैलेक्सीज के बीच में, दो लाइट ईयर का डिस्टेंस है दो गैलेक्सीज के बीच में, ठीक है। ये लाइट ईयर होता क्या है देखो, तो अब लाइट ईयर में आपको एक चीज तो समझ में आ गई कि ईयर भी आया लाइट भी आया, मतलब दोनों से मिलके ही कुछ बना होगा ये, ठीक है। तो ईयर और लाइट दोनों से मिलके कुछ बना है वो समझाता हूं। तो लाइट जो रहता है, ठीक है, कहां से आती है लाइट, जैसे हमारे पास में सूरज से लाइट आती है, ठीक है। तो सूरज से जो लाइट पृथ्वी पे आ रही है तो वो किस स्पीड से चलती है आपको पता है, three hundred thousand kilometre per second. Second की बात कर रहे हैं, सोच लेना, मतलब three hundred thousand kilometre per second. आप ऐसे लगा सकते हो उसको कि तीन लाख किलोमीटर एक सेकंड में वो लाइट दौड़ जाती है, ठीक है। और वो तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ती है ना, तब भी वो आठ मिनट लगा देती है। एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, आपको पता है, ठीक है। तो उस हिसाब से देख लो कितने सेकंड लग जाते हैं। तो अब उस हिसाब से अगर हम देखें तो लाइट ईयर आखिर क्या होता है, ये तो डिस्टेंस हो गया, ठीक है।
आ, मतलब ये हम ऐसा समझ सकते हैं कि हाँ सन से अर्थ तक आ रही है तो इस स्पीड से आ रही है, और डिस्टेंस जो है तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं 149 मिलियन, अ, one, 149 million kilometre इतना डिस्टेंस ट्रेवल करती है वो आठ मिनट में, आठ मिनट के आसपास। ठीक, अब अगर हम बात करते हैं कि लाइट ईयर क्या है, तो देखो आपको लाइट की स्पीड पता है, ये एक सेकंड में चल रही है। इसी हिसाब से अगर हम बात करते हैं कि एक साल में कितना, अगर लाइट इसी स्पीड से दौड़ते रहे, रोको मत उसे, एक साल तक दौड़ने दो, तो एक साल में कितने सेकंड होंगे? अब एक साल में अगर सेकंड की बात की जाए तो three one five, three one five, three six triple zero इतने सेकंड होंगे, ठीक है, एक साल में। अब एक साल में इतने सेकंड होंगे और इसको आप मल्टीप्लाई कर दो किससे, एक सेकंड की स्पीड से, ठीक है, तो कुल मिला के एक सिरदर्द देने वाला बहुत बड़ा फिगर आएगा आपके सामने। तो आप क्या कह सकते हैं कि ये जो इतने किलोमीटर ट्रैवल किया जाएगा उसे एक लाइट ईयर बोला जाएगा, ठीक है, उसे एक लाइट ईयर कहा, कहा जाएगा। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं this equals to nine point four six one into ten to the power twelve kilometre. इतना डिस्टेंस जो होता है, इतना डिस्टेंस एक लाइट ईयर में ट्रा-, अ, लाइट, अ, एक लाइट ईयर में, अ, ट्रैवल किया जाता है। किसके द्वारा? एक लाइट ईयर में ट्रैवल किया जाता है लाइट के द्वारा, ठीक है। अब आप कह सकते हैं कि इतना डिस्टेंस मतलब एक लाइट ईयर, ठीक है। तो अब अगर मैं ये कहता हूं कि दो गैलेक्सीज के बीच में चार लाइट ईयर का डिफरेंस है, ठीक है, चार लाइट, लाइट ईयर का डिफरेंस है, या फिर कह सकते हैं कि चार लाइट ईयर का डिस्टेंस है, ठीक है, दो गैलेक्सीज के बीच में, तो उसका मतलब क्या हो गया कि ये तो एक लाइट ईयर का डिस्टेंस हो गया। इस तरह से इतने ही किलोमीटर चार बार आप जोड़ दो तब दो गैलेक्सीज के बीच का आपको डिस्टेंस पता चलेगा। तो आया समझ में लाइट ईयर क्या होता है? लाइट ईयर टाइम का वैल्यू नहीं है, टाइम का मेजर नहीं है। लाइट ईयर जो है तो वो आपको क्या बताता है, light year is the measure of distance, ठीक है, वो डिस्टेंस बताता है दो गैलेक्सीज के बीच में। और वो क्या है कि एक साल तक अगर लाइट अपनी ही स्पीड से दौड़ती रहे तो उस डिस्टेंस को जितना वो कवर करेगी, जो डिस्टेंस कितना होगा nine point four, uh, six one into ten is to the power twelve, ठीक है, इतना, अ, डिस्टेंस एक लाइट ईयर में वो ट्रैवल करती है। कौन? लाइट। और उसे हम दो गैलेक्सीज के बीच के डिस्टेंस को नापने के लिए यूज करते हैं। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे the mean distance between the sun and the earth is, um, one four nine, uh, one hundred forty nine million, बहुत बड़ा फिगर जो है, ठीक है, मैं तो इतने बड़े फिगर देख के डर जाता हूं। क्लियर? तो इतना किलोमीटर जो है वो डिस्टेंस है किसके बीच में? सन और अर्थ के बीच में। In terms of light year it is, uh, one point, oh, sorry, eight point three one one minute, uh, away, uh, और it takes this much time, ठीक है। तो उस सेंस में आपको चीजों को समझना होगा, कैलकुलेट करना होगा कि एक लाइट ईयर में कितना डिस्टेंस कवर किया जाता है। और गैलेक्सीज जो होती है ना, तो यूजुअली गैलेक्सीज में, अ, बहुत लंबे लंबे लाइट ईयर्स का क्या होता है, डिफरेंस होता है, और उस डिफरेंस से हम डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं कि एक गैलेक्सी दूसरी गैलेक्सी से कितना दूर है। क्लियर हुआ? So this was all about the star formation.
आशा करता हूं ये टॉपिक आपको समझ में आया है। Star Formation में हमने ये देखा कि स्टार्स कैसे बने। अब स्टार्स बन गए आपके, और क्या क्या है यूनिवर्स में। देखो स्टार बन गए, स्टार से क्या बन गई, गैलेक्सी बन गई, गैलेक्सी के बीच के डिस्टेंस आपने लाइट ईयर से निकाल लिए, ये पूरी कहानी हो गई आपकी, ठीक है, ये पूरी कहानी हो गई है। और भी बहुत सारी चीजें होती है ना लेकिन यूनिवर्स में, तो जैसे प्लैनेट होते हैं, तो अब प्लैनेट कैसे बने सर, ठीक है, तो प्लैनेट कैसे बने हम ये नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Magnet Brains पर आपको इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you.